तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं class 10 math के prashnawali 4.3 के क्वेश्चन नंबर एक। क्वेश्चन नंबर एक में तीन गो पार्ट यानी तीन गो क्वेश्चन दिया है। इस तीनों क्वेश्चन को इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे बहुत ही आसान तरीके से और कंसेप्ट के साथ। तो चलिए बिना देर के शुरू करते हैं। कहा है कि निम्न द्विघात समीकरणों के मूलों की प्रकृति ज्ञात कीजिए, यदि मूलों का अस्तित्व हो तो उन्हें ज्ञात कीजिए। सबसे पहले आपको ज्ञात करने के लिए कहा है कि मूलों की प्रकृति, तो मूलों की प्रकृति क्या होता है? अगर मूलों की प्रकृति होगा तो अस्तित्व होगा, तो उन्हें ज्ञात करने के लिए कहा गया। इस चैप्टर का सबसे पहले बेसिक चीज़ को हम लोग समझ लेते हैं, इसके बाद इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, आप खुद ही सक जाएंगे, अकेले अकेले सक जाएंगे। तो देखिए सबसे पहले बेसिक चीज़ यहाँ लिख दें फार्मूला। यदि द्विघात समीकरण का व्यापक रूप सबको पता है, A x square plus B x plus C के रूप में होता है। जो ए जो होता है आपका एक्स स्क्वायर का गुणांक होता है, बी जो होता है आपका एक्स का गुणांक होता है, और सी जो होता है अचर पद होता है। जैसे देखिए ए एक्स स्क्वायर का गुणांक है और बी यहाँ पर एक्स का गुणांक है और सी मेरा अचर पद अकेले है। जैसे एक द्विघात समीकरण हम यहाँ लिख दिए तो देखिए ए का मान क्या हो जाएगा, ए का मान हो जाएगा आपका चार हो जाएगा, बी का मान क्या हो जाएगा, बी का मान हो जाएगा आपका माइनस दो हो जाएगा, सी का मान क्या हो जाएगा, सी का मान आपका छः हो जाएगा। तो इस प्रकार से चुनने के लिए सक जाएंगे आप, तो आसान तरीके से आप बना लेंगे। आगे फॉर्मूला लिख दिए हैं कि विविक्तर, विविक्तर मतलब विवेचक, इसे चाहे तो आप नोट डाउन भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। विविक्तर को हम लोग विवेचक भी बोलते हैं या इसे हम लोग डी से सूचित भी करते हैं। तो डी बराबर एक फॉर्मूला निकल के आता है यहाँ पर B square minus four A C. अब यहाँ बी स्क्वायर कौन वाला, यही वाला, फोर, फोर का फोर, ए यही वाला मान और सी यही वाला मान होगा। अब यदि यहाँ डी का मान अगर जीरो के बराबर निकलता है, अगर डी को हम सॉल्व करेंगे और जीरो के बराबर निकलेगा, तो अगर डी बराबर जीरो हो तो समीकरण के दो बराबर मूल होंगे, मतलब इसका मूल जो होगा दो बराबर आंसर आएगा, मतलब दोनों आंसर जो होगा दो बराबर आंसर आएगा, क्योंकि द्विघात, द्विघात समीकरण का आंसर कितना निकलता है, दो ठो निकलता है, तो दोनों आंसर क्या होगा, बराबर होगा। अगर यहाँ पर डी का मान जीरो से बड़ा आ गया, जीरो से बड़ा आ गया, तो समीकरण के दो भिन्न मूल होंगे, दो भिन्न मतलब दो अलग अलग आंसर होंगे, दो गत आंसर आएगा लेकिन इसका अलग अलग आंसर आएगा। लेकिन d जब जीरो से छोटा रहेगा, जीरो से क्या रहेगा, छोटा रहेगा, तो समीकरण के कोई हल नहीं होगा, मतलब वह समीकरण का कोई हल नहीं होगा, जरा सा भी हल नहीं होगा। बस वही वही कहा गया है, अगर मूलों का अस्तित्व हो, मतलब ये दोनों होगा, तो इसे द्विघात समीकरण के रूप में निकालना पड़ेगा और इसका आ, निकालना पड़ेगा, आंसर भी निकालना पड़ेगा, सॉल्व करना पड़ेगा। अगर नहीं होगा तो इसे नहीं निकालना पड़ेगा। इसका नीचे हम फॉर्मूला लिख दिए हैं द्विघाती सूत्र वाला, जिसे हम लोग x बराबर b बोलते हैं, minus b plus minus root d बटे टू ए, इसका फॉर्मूला होता है। या आपके क्वेश्चन यहाँ किताब में दिया होगा माइनस बी का माइनस बी और रूट डी, रूट डी के बदले में ये वाला भर दिया होगा B square minus four A C, तो रूट डी के बदले में ये वाला भर दिया होगा B square minus four A C. चाहे तो आप यही वाला याद रखेंगे तो ये शॉर्टकट हो जाएगा। कितना ये वाला मान याद रखेंगे बहुत दिक्कत हो जाएगा। तो यही याद रखिए minus b plus minus root d बटे टू ए। तो इतना पहले चीज़ को आप नोट डाउन कर लीजिए और सबसे पहले इसे आप याद कर लीजिए, समझ लीजिए, तो आपको prashnawali बहुत ही आसानी तरीके से आपको समझ में आने वाला है। तो चलिए बिना देर के शुरू करते हैं। अब एक एक प्रश्न को लेते हैं। पहला प्रश्न में कहा गया है कि टू एक्स स्क्वायर, तो एक नंबर वाला को हम लोग हल कर लेते हैं। क्या दिया गया है, two x square, two x square minus three x plus five बराबर दिया है जीरो दिया है, ठीक है। अब इसे सबसे पहले हम लोग चुनेंगे, उसके बाद इसे हम लोग सॉल्व करेंगे। तो देखिए ए का मान क्या हो जाएगा, ए का मान हो जाएगा आपका दो, उसके बाद बी, बी का मान हो जाएगा आपका माइनस तीन, क्योंकि बी जो होता है एक्स का गुणांक होता है, और सी, सी का मान हो जाएगा आपका प्लस का फाइव हो जाएगा, ठीक है। अब इसे चलिए हम लोग सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बी निकालते हैं, यानी डी बराबर, तो यहाँ पर लिख लेंगे डी बराबर, फॉर्मूला होता है b square minus four a c. B, B का मान है माइनस तीन, तो माइनस तीन का स्क्वायर करेंगे, उसके बाद minus four a c, four a, a का मान है दो, सी, सी का मान है पाँच। तो चलिए माइनस का स्क्वायर प्लस हो जाएगा, तो तीन का स्क्वायर हो जाएगा नौ, और चार दूनी आठ, और आठ पंजे कितना हो जाएगा चालीस हो जाएगा, आठ पंजे चालीस। अब देखिए चालीस में नौ हो जाएगा तो कितना बचेगा, माइनस का इकतीस बचेगा, है ना। अब देखिए यहाँ देख पा रहे हैं कि चूंकि डी जो है जीरो से छोटा है, जीरो से क्या है छोटा है, देखिए माइनस में माइनस इकतीस निकला है, मतलब जीरो से छोटा है, इसीलिए समीकरण के, यानी इस समीकरण के, इसीलिए समीकरण के कोई हल नहीं होंगे, कोई हल नहीं होंगे, कोई हल नहीं होंगे। और यहीं पर आप चाहे तो आंसर लिख सकते हैं, क्यों, क्योंकि यहाँ जीरो आ गया आंसर। और क्वेश्चन में आपको शुरू में क्या रखा था, अगर मूलों का अस्तित्व होगा, है कि नहीं, तब इसे ज्ञात करना है, अगर नहीं तो इसे ज्ञात नहीं करना है, खत्म हो गया। अब चलिए दूसरा नंबर,
तो चलिए अब दूसरा पार्ट, दूसरा पार्ट में कहा है कि three x square minus four root three x plus four बराबर जीरो। इसको सबसे पहले हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। सबसे पहले चुनेंगे कि क्या क्या मान है। ए का मान क्या हो जाएगा, ए का मान एक्स स्क्वायर का गुणांक आपका तीन हो जाएगा। बी का मान क्या हो जाएगा, बी का मान एक्स का गुणांक है क्या है माइनस फोर रूट थ्री, तो यहाँ हो जाएगा माइनस फोर रूट थ्री, ठीक है। और सी, सी मेरा अचर पद होता है तो ये हो जाएगा आपका चार हो जाएगा। तो आप सबसे पहले क्या निकालेंगे, विभक्तर बराबर निकालेंगे, इसीलिए ये डी बराबर, डी बराबर फार्मूला होता है b square minus four a c. B square, b का मान क्या है माइनस फोर रूट थ्री, अब इसका क्या करेंगे स्क्वायर करेंगे, ठीक ना, माइनस फोर ए सी, तो फोर का मान फोर का फोर रहेगा, गुना ए, ए का मान कितना रहेगा, तीन रहेगा, गुना सी, सी का मान कितना रहेगा, चार रहेगा। तो आपस में गुना करेंगे तो देखिए माइनस का स्क्वायर करेंगे तो प्लस हो जाएगा और चार का स्क्वायर करेंगे तो कितना आ जाएगा, सोलह आ जाएगा। और रूट तीन का स्क्वायर करेंगे, रूट तीन का स्क्वायर का मतलब क्या हो जाएगा, रूट तीन गुने के रूट तीन, तो बराबर आएगा गुने के रूट तीन गुने रूट तीन, क्योंकि रूट तीन रूट तीन गुना हो जाएगा और दो गो तीन मिलेगा तो एगो तीन क्या आएगा, बाहर आएगा, तो इसका मतलब इसका कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा। माइनस चार तीन बारह और बारह चौक हो जाएगा आपका अड़तालीस हो जाएगा, ठीक ना। अब इस आगे इसको हम लोग सॉल्व करते हैं तो सोलह तिया कितना हो जाएगा आपका, अड़तालीस हो जाएगा, माइनस यहाँ भी सोलह अड़तालीस का अड़तालीस, अड़तालीस में अड़तालीस घटेगा तो क्या बचेगा, जीरो। तो यहाँ हम देख पा रहे हैं कि चूंकि d का जो मान है जीरो के बराबर है, जीरो के बराबर है, इसीलिए समीकरण के, इसीलिए समीकरण के दो बराबर वास्तविक मूल होंगे, दो बराबर मूल होंगे। अभी आपको हम पीछे बताए थे ना कि अगर d का मान जीरो रहेगा तो दो बराबर मूल होंगे। जब बराबर मूल होंगे तो इसको आपको क्या करना पड़ेगा, सॉल्व करना पड़ेगा द्विघाती सूत्र का प्रयोग करके। तो इसीलिए द्विघाती सूत्र का फॉर्मूला बिठाएंगे, x बराबर क्या होता है, minus b plus minus root d बटे टू ए। तो देखिए माइनस का माइनस और b, b का मान अभी हम लोग देखे थे, b का मान क्या था, माइनस फोर रूट थ्री था, तो यहाँ b का मान हम लोग रख देंगे माइनस फोर रूट थ्री। अब प्लस माइनस रूट डी, और डी का मान अभी कितना निकला, जीरो निकला, ठीक ना। अब यहाँ टू का टू रख देंगे और ए, ए का मान कितना है, तीन है, तो यहाँ ए का मान तीन रखेंगे। चलिए इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं, माइनस गुना माइनस तो प्लस हो जाएगा और चार रूट तीन का चार रूट तीन हो जाएगा, प्लस माइनस जीरो। अब जीरो का वर्गमूल कितना निकलेगा, जीरो निकलेगा, बटे दो गुना तीन करेंगे कितना आ जाएगा, छः आएगा। अब यहाँ प्लस माइनस का मतलब आपको बताए थे, एक बार इसे आपको प्लस में लिखना पड़ेगा और एक बार इसे माइनस में लिखना पड़ेगा। तो फोर रूट थ्री एक बार लिखते हैं प्लस का जीरो और बटे सिक्स का सिक्स, और यहाँ लिख देते हैं हम फिर करके लिख देते हैं, फिर एक बार लिखेंगे फोर रूट थ्री, एक बार यहाँ प्लस में लिखें तो एक बार यहाँ पर हम लिखेंगे माइनस में जीरो बटे सिक्स का सिक्स लिखेंगे। आगे इसको सॉल्व करते हैं तो देखिए चार रूट तीन को जीरो से जो जोड़ेंगे तो चार रूट तीन का चार रूट तीन रहेगा और बटे छः का बटे छः। चार रूट तीन में जीरो घटाएंगे तो बचेगा चार रूट तीन का चार रूट तीन और बटे छः का छः बचेगा, ठीक ना। इसको काटते हैं, दो दूनी चार और दो तिया छः, यहाँ पे कटेगा दो दूनी चार और दो तिया छः, तो आपका क्या बच गया ऊपर में, ऊपर में बच गया दो रूट तीन बटे तीन, यहाँ भी बच गया दो रूट तीन बटे तीन। देखिए द्विघात समीकरण में रूट ऊपर में नहीं रहता है, बट्टा के ऊपर में नहीं रहता है, तो बट्टा के ऊपर रूट को हटाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, नीचे वाला हम चेंजिंग करेंगे। रूट तीन को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, देखिए हम तीन को कैसे लिख सकते हैं, अभी आपको हम पीछे लिख के दिखाएं कि तीन को हम लोग लिख सकते हैं रूट तीन गुना रूट तीन, तो रूट तीन गुना रूट तीन कितना आता है, तीन आता है। तो यहाँ भी इसी प्रकार से हम यहाँ लिख देंगे कि रूट तीन गुना रूट तीन, रूट तीन गुना रूट तीन करें कितना आएगा, तीन आएगा, ठीक है। तो यहाँ भी इसको हम चेंजिंग कर देंगे। देखिए रूट थ्री का ऊपर जैसे तैसे रहेगा, आप नीचे वाला बदल देते हैं रूट तीन गुना रूट तीन। अब देखिए ये रूट तीन से रूट तीन कट जाएगा तो आपका कितना बचेगा, दो बटे रूट तीन। यहाँ भी रूट तीन रूट तीन कट जाएगा तो आपका कितना बचेगा, दो बटे रूट तीन, और यही वाला आपका दो गो मूल निकल जाएगा। तो यहाँ पर आप इसे आंसर लिख सकते हैं, है ना। तो ये दो नंबर का हम सॉल्व करके बताए हैं, क्योंकि ये d बराबर जीरो था तो इसको आगे हम सॉल्व करना बनता था। तो ये दो नंबर का सॉल्व हुआ। अब चलिए आगे हम लोग देखते हैं तीसरा नंबर को। तो तीसरा नंबर है टू एक्स स्क्वायर माइनस छः एक्स प्लस तीन बराबर जीरो। तो सबसे पहले हम लोग सॉल्व कर लेंगे और सॉल्व करके चुन लेंगे कि क्या क्या है। ए का मान क्या हो जाएगा, ए का मान हो जाएगा दो, क्योंकि एक्स स्क्वायर का गुणांक होता है। बी, बी का मान हो जाएगा एक्स का गुणांक यानी माइनस का छः हो जाएगा। सी, सी का मान हो जाएगा तीन। आप लोग क्या करते हैं, गलती कर बैठते हैं, एक्स का मान डायरेक्ट छः चुन देते हैं, या माइनस इसके पीछे नहीं चुनते, तो माइनस को भी आपको लेना पड़ेगा, है ना। तो इसीलिए क्या निकालेंगे, बी विक्टर बराबर यानी डी बराबर क्या होता है formula, B square minus four A C. B square, B का मान है माइनस छः, तो माइनस छः का करना पड़ेगा square, minus four A, A का मान कितना दो गुना सी, सी का मान कितना है तीन है। तो चलिए इसको गुना करते हैं आप आपस में, इसको सॉल्व करेंगे पूरा। तो देखिए माइनस का स्क्वायर कितना हो जाएगा प्लस, और छः का स्क्वायर हो जाएगा आपका छत्तीस। देखिए माइनस चार दूनी आठ और आठ तिरी कितना हो जाएगा चौबीस हो जाएगा। अब छत्तीस में चौबीस को घटाएगा ना तो कितना बचेगा बारह बचेगा। तभी आपका आंसर नहीं आया। तो यहाँ देखिए डी का जो मान निकला है बारह निकला है, इसका मतलब हम कह सकते हैं चूँकि डी जो है जीरो से बड़ा है, यानी डी का मान जो निकला है जीरो से बड़ा निकला है, है कि नहीं, इसीलिए समीकरण के, समीकरण के दो भिन्न वास्तविक मूल होंगे, दो भिन्न वास्तविक मूल होंगे या मूल होंगे, वास्तविक मूल होंगे। तो ये आपको लिख देना पड़ेगा। अगर वास्तविक मूल होंगे तो इसको सॉल्व करना पड़ेगा किस रूप में, आपको द्विघाती सूत्र का उपयोग करके। द्विघाती सूत्र क्या होता है, x बराबर माइनस का b plus minus root under d बटे टू ए, ये फॉर्मूला होता है। तो माइनस का माइनस और बी, बी का मान अभी आपको हम चुन के बताते हैं, तो बी का मान क्या है, माइनस छः है, तो इस बी के जगह रखेंगे हम माइनस छः। क्वेश्चन में है माइनस यहाँ पर फार्मूला में, और ये बी का मान है माइनस, तो इसको ब्रैकेट में इसलिए लिखें plus minus root D, D का मान आया बारह आया, ठीक है, तो इसे बारह लिख दिए। अब बट्टा का कितना है टू ए, तो यहाँ लिखेंगे टू का टू ए, ए का मान अभी हम लोग चुने देख रहे हैं कि दो है, तो यहाँ ए का मान कितना रखेंगे, दो रखेंगे। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं, माइनस गुना माइनस करेंगे प्लस, और छः का छः प्लस माइनस। अब देखिए बारह को हम तोड़ देते हैं, दो गुनी दो, दो दूनी चार, और चार तिया कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा, ठीक ना। और दो गुना दो नीचे करेंगे कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। आगे सॉल्व करते हैं। अब देखिए छः का छः रहे प्लस माइनस प्लस माइनस, दो को दो मिल गया तो एक दो तो बाहर आ जाएगा, और अंदर में क्या बचा, रूट तीन बचा, क्योंकि रूट तीन का जोड़ा नहीं मिला, बटे चार का चार। अब क्या करेंगे, इसे हम लोग दो बार लिखेंगे, एक बार लिखेंगे प्लस में और एक बार लिखेंगे माइनस में। तो छः प्लस टू रूट थ्री बटे फोर, और एक बार लिखेंगे इसे माइनस में, तो यहाँ हम लोग ले लेते हैं, फिर क्या हो जाएगा, छः माइनस दो रूट तीन बटा में कितना हो जाएगा आपका फोर हो जाएगा। एक बार प्लस में एक बार माइनस में लिख दी। अब बहुत सारा बच्चा क्या करता है, यहीं पर काट देता है, दो एकम दो, दो दूनी चार, फिर दो एकम दो, दो तिया छः, लेकिन ये आपका गलत हो जाता है। इस नियम से आप कभी मत काटिएगा, है कि नहीं। तो कोशिश कीजिए कि सबसे पहले जब यहाँ प्लस और माइनस में रहेगा तो इसे हम लोग कॉमन ले लेंगे, इसे दो दो कॉमन मिलेगा तो यहाँ पर दो दो कॉमन ले लेंगे, तो दो तिया छः हो गया, प्लस का प्लस, दो तो कॉमन बाहर आ गया, तो यहाँ से बचा आपका रूट थ्री, ठीक ना। इस तरह से कॉमन ले लेंगे, बटे फोर का फोर। इसी प्रकार से यहाँ भी कॉमन ले लेंगे तो बचेगा दो इंटू रूट थ्री माइनस दो तो कॉमन बाहर आया तो बचेगा आपका रूट थ्री बचेगा, अब बटे फोर का फोर। अब काटेंगे, गुना में हो गया दो एकम दो, दो दूनी चार, दो एकम दो, दो दूनी चार, तो ऊपर में बचा थ्री प्लस रूट थ्री और बटा के दो, कमा यहाँ भी थ्री माइनस रूट थ्री और बटा के दो, और यही दो को क्या हो गया आपका मूल हो गया, तो ये आप यहाँ लिख सकते हैं आंसर हो गया, है कि नहीं। तो इस प्रकार से तीसरा पार्ट भी आपका क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। तो नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे 4.3 का क्वेश्चन नंबर 2 के बारे में। तो उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से क्वेश्चन नंबर 1 के तीनों पार्ट को आप लोग समझ गए होंगे। अगर ये वीडियो आपके लिए थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव रहा तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।